हर हर महादेव, जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी दर्शकों। आज मैं आपको पूज्य गुरुदेव द्वारा एक विशेष उपाय जो कि बुधवार अष्टमी को ही किया जाता है और इस बार बुधवार की अष्टमी तिथि है और इस बार शीतला अष्टमी भी पड़ रही है, बहुत ही शुभ संयोग है। ऐसे में इस उपाय को करना बिल्कुल भी न भूलें। इस उपाय से आपके घर में जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा कई सालों से बीमारी से परेशान है, घुटनों में दर्द होता है, कमर में दर्द होता है, सीढ़ियाँ नहीं चला जाता है या फिर कोई अन्य बीमारी, अगर बड़ी से बड़ी बीमारी के लिए आप ये उपाय कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी बीमारी भी किसी व्यक्ति को लग गई है तो उसके लिए इस उपाय को अवश्य करें। ये उपाय जो है वो बुधवार के दिन अष्टमी तिथि पड़ती है तभी किया जाता है और विशेष ही ऐसे अवसर होती है जब बुधवार को अष्टमी तिथि पड़ती है, तो ये मौका अपने हाथ से बिल्कुल न जाने दें क्योंकि बहुत ही शुभ संयोग है और शीतला अष्टमी का दिन भी है और ऐसे में ये उपाय बहुत जल्द ही अपना प्रभाव दिखाएगा। आपको इस उपाय को करने के लिए एक नया बर्तन लेना है, यानी कि एक नई कटोरी लेनी है, पुरानी कटोरी नहीं लेनी है, नई कटोरी लेनी है और उस कटोरी को पूरा हरे मूंग से भर लेना है। उसके बाद उस कटोरी के ऊपर आपको एक गुड़ की डेली या गुड़ की बाटी, जैसा भी आपको उचित लगे वैसे आप एक गुड़ की बाटी उसके ऊपर रख लेंगे और उसी के ऊपर आपको पांच बेलपत्र रखनी है। बेलपत्र साफ स्वच्छ होनी चाहिए, कटी फटी नहीं होनी चाहिए। फिर उसके बाद जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा लंबे समय से बीमार है या जिसके घुटने में भी दर्द होता है, जिससे थोड़ी सी दूर भी चला नहीं जाता है, बहुत ज़्यादा परेशानी है उसको, तो उसके ऊपर आपको इस कटोरी को 21 बार उतारा करना है, यानी कि आप उसके ऊपर 21 बार इसे उतार लेंगे और अपने सीधे हाथ में रखेंगे और सीधे हाथ में रखने के बाद आपको अपना जो नाम है वो बोलना है और गोत्र बोलना है, यानी कि जो बीमार व्यक्ति है उसका नाम और गोत्र बोलकर आपको जाना है भगवान गणेश जी के मंदिर, या फिर जहाँ भी भगवान गणेश जी की मूर्ति है वहाँ भी जा सकते हैं और जहाँ शिव मंदिर है वहाँ तो आपको भगवान गणेश की मूर्ति अवश्य ही मिल जाएगी। वहाँ जाने के बाद आपको करना क्या है कि इस कटोरी को मंदिर में रखना है, पंडित जी को नहीं देना है। ध्यान रहे, अगर पंडित जी वहाँ पे हैं तो पंडित जी को नहीं देना है। आपको करना क्या है, भगवान गणेश के सामने से दर्शन करते हुए जो गणेश जी का सीधा हाथ होगा और आपका उल्टा हाथ होगा, गणेश जी का सीधा हाथ और आपका उल्टा हाथ होगा, उस तरफ आपको ज़मीन पर उस कटोरी को रख देना है। चाहे जितनी बड़ी बीमारी आपको परेशान कर रही हो, कितनी भी बड़ी बीमारी आपको परेशान कर रही हो, थोड़ा सा भी आपसे चला नहीं जा रहा है, बहुत ज़्यादा दुख तकलीफ आपके जीवन में आ रही है बीमारियों की वजह से, तो आप तो आप अष्टमी तिथि को ये उपाय करेंगे और ग्यारस और द्वादशी के दिन आपको इसका अंतर पता चल जाएगा और ये अपना प्रभाव करना प्रारंभ कर देगा। उम्मीद है बहुत अच्छे से आपको ये उपाय समझ आया होगा। अगर उपाय अच्छे से समझ आए तो वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट में हर हर महादेव अवश्य लिखें।